आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is 20 ml of solution of a weak monobasic acid neutralizes 22.18 ml solution of NaOH. ठीक है, अब आगे बोला गया and 20 ml of N by 10 HCl neutralizes 21.5 ml of the same NaOH solution. आगे बोला गया the normality for the acid is nearly, तो हमें नॉर्मलिटी बतानी इस एसिड की कि वो क्या होगी। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि 20 ml ऑफ सॉल्यूशन होता है वीक monobasic एसिड का जो न्यूट्रलाइज करने के लिए चाहिए, अ, मतलब कि, अ, किसको न्यूट्रलाइज करता है 22.18 ml solution of NaOH को। ठीक है, और 20 ml of N by ten HCl जो होता है वो न्यूट्रलाइज करता है 21.5 ml of the same NaOH solution को। ठीक है, तो हमें नॉर्मेलिटी बतानी थी। ठीक है, अब देखो, अब यहाँ पर नॉर्मेलिटी के लिए हम जो, अ, जनरली यूज करते हैं वो देखो क्या यूज करते हैं जब नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम हमें दिया हुआ होता है तो एन वन वी वन या फिर न्यूट्रलाइजे-, न्यूट्रलाइजेशन के लिए क्या यूज करते हैं N one V one equal to N two V two. ठीक है, ये हम यूज करते हैं। अब देखो, अब यहाँ पर हमें क्या क्या दिया हुआ है, एन वन जो है वो हम एन वन यहाँ पर अभी दिया हुआ नहीं है। ठीक है, एन वन वी वन क्या दिया हुआ है, ट्वेंटी एम एल दिया हुआ है। ठीक है, into twenty equal to N two क्या दिया हुआ है, एन टू नहीं दिया हुआ है क्योंकि हमें नॉर्मेलिटी तो निकालनी है, तो एन टू इंटू जो यहाँ पे वी टू की वैल्यू दी गई है वो दी गई है twenty two point eighteen M L. ठीक है, अब यहाँ से हम एन वन की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो N one equal to N two into twenty two point eighteen divided by twenty, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो गई है। ठीक है, अब देखो यही सेम जो है हम यूज कर रहे हैं किसके लिए, सेकंड के लिए। ठीक है, यानी कि देखो क्या दिया हुआ है, and twenty M L of N by ten H C L जो होता है न्यूट्रलाइज करता है कि, किसको, twenty one point five M L of same N A O H solution को। ठीक है, तो देखो यहाँ पर भी वही सेम चीज है, हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, ट्वेंटी, देखो यहाँ पर क्या है ट्वेंटी एम एल है। ठीक है, ट्वेंटी एम एल यानी कि, अ, जो वी दिया हुआ है वो ट्वेंटी दिया हुआ है और एन जो दिया हुआ है यानी कि नॉर्मेलिटी जो दी गई है एन बाई टेन है, यानी कि हम इसको क्या लिख सकते हैं वन बाई टेन लिख सकते हैं इक्वल टू, है ना, अ, एन टू वी टू जो हम लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, तो देखो ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव इंटू यहाँ पर जो है हमें, अ, एन टू की वैल्यू दी नहीं गई है तो हम उसे एन टू लिख सकते हैं। ठीक, तो देखो अब एन टू को तो हम इधर ही रखते हैं। ठीक है, बाकी two point, अ, twenty one point five जो है इसको हम खींच के इसके नीचे ले आते हैं, तो ये क्या आ जाएगा twenty by twenty one point five into ten. ठीक है, ये जीरो से जीरो माइनस हो गया तो two by twenty one point five. ठीक है, ये आता है।
अब हमारे पास क्या है, N2 की वैल्यू आ रही है, तो N2 की वैल्यू जब हम ये अगर हम इक्वेशन सेकंड लें तो जो सेकंड इक्वेशन को है अगर हम फर्स्ट में पुट करें, यानी कि N2 की वैल्यू अगर हम पुट कर देते हैं तो देखो क्या आती है, N1 equal to, यहाँ पर हमने N2 की वैल्यू पुट करी two by twenty one point five, ठीक है, तो two by twenty one point five into twenty two point eighteen divided by twenty, ठीक है। अब ये अगर हमने निकाल दिया तो ये आ गया टेन, तो इक्वल टू इसकी वैल्यू क्या आती है जब हम इसको और सॉल्व करें, ये आता है हमारे पास zero point one zero three, zero point one zero three, तो इसको जीरो पॉइंट वन ही है ये इसका, इसका मतलब, ठीक है। तो जो आ, हमारे पास आ रही है नॉर्मलिटी वो क्या आ रही है, वो आ रही है हमारे पास N one equal to zero point one, ठीक है, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो पॉइंट वन एन, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या है, आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, क्या आ रहा है जीरो पॉइंट वन एन, तो option number third is correct. यहाँ पे हमसे सिर्फ नॉर्मेलिटी पूछी गई थी, ठीक है, एसिड की क्या नॉर्मेलिटी क्या होगी, तो वो आ रही है हमारे पास zero point one zero N या फिर जीरो पॉइंट वन एन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।